दोस्तों, अगर आपका अकाउंट बैंक ऑफ बड़ौदा में है और आप बैंक ऑफ बड़ौदा के बी ओ बी एप्लीकेशन को यूज करते हैं या तो आप बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग को आप यूज करते हैं, तो अगर आप चाहें तो बैंक ऑफ बड़ौदा के बी ओ बी एप्लीकेशन से Sukanya Samriddhi yojana में एक न्यू अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जो कि मैंने इस पर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। लेकिन इस वीडियो में आपको complete Process बताऊंगा बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग से आप Sukanya Samriddhi yojana में एक न्यू अकाउंट कैसे ओपन करेंगे, complete इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Sukanya Samriddhi yojana में न्यू अकाउंट ओपन करने से पहले आपको बेनिफिट एंड फीचर एंड कुछ डॉक्यूमेंट के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो अगर आप चाहे तो Sukanya Samriddhi yojana में न्यू अकाउंट आप दो सौ पचास रुपये से ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के बाद में उस अकाउंट में आपको पंद्रह साल तक पैसा डिपॉजिट करना होगा। उसके बाद अगर आप इस अकाउंट को ओपन करते हैं तो आपको आठ परसेंट का इंटरेस्ट रेट आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे गर्ल चाइल्ड की एज के बारे में आपको बता दूं तो गर्ल चाइल्ड की एज जो एक दिन से दस साल के अंदर में होनी चाहिए। उसके बाद अगर आप इस अकाउंट को ओपन कर लेते हैं तो आप मैक्सिमम लिमिट यहाँ पे डेढ़ लाख रुपए तक आप जमा कर सकते हैं इस अकाउंट में, यानी कि आप अकाउंट दो सौ पचास रुपये से ओपन करेंगे और मैक्सिमम लिमिट जो है यहाँ पे डेढ़ लाख रुपए तक हर साल आप इस अकाउंट में जमा कर सकते हैं। उसके बाद इस अकाउंट को आप पोस्ट ऑफिस या तो आप किसी भी बैंक में आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। इंटरेस्ट रेट आपका सेम ही रहेगा क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है। उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट के बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जैसे आपके पास एक पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, एक आईडी प्रूफ होना चाहिए, एक एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, PAN card and Aadhaar card ये गार्जियन का मैंडेटरी है। उसके बाद यहाँ पे गर्ल चाइल्ड का यहाँ पे आपके पास पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, गर्ल चाइल्ड का बर्थ सर्टिफिकेट होना चाहिए, other K Y C document, I D proof होना चाहिए, एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, एक गर्ल चाइल्ड का है, यानी कि आपके पास ये सब डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आप बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग से Sukanya Samriddhi yojana में एक न्यू अकाउंट कैसे ओपन करते हैं।
Sukanya Samriddhi yojana में न्यू अकाउंट ओपन करने के लिए आपको कोई ब्राउजर ओपन कर लेना है और उसमें आपको टाइप करना है B O B internet banking. जैसे मैंने यहाँ पे टाइप किया था तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट वेबसाइट आ जाएगी B O B world internet banking, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपके सामने यहाँ पे दिखाई देगा B O B world internet banking India, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी फिल कर देना है। यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग का यूजर आईडी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अपना पासवर्ड फिल कर देना है और उसके बाद यहाँ पे इस कैप्चा को सेम टू सेम आपको यहाँ पे फिल कर देना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग में सक्सेसफुल लॉगिन हो गए हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट वाले ऑप्शन पे इस पर टिक कर देना है। उसके बाद सबसे नीचे आपको दिखाई देगा ओपन यस यस अकाउंट, यानी सुकन्या समृद्धि अकाउंट आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ओपन सुकन्या समृद्धि अकाउंट, आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर को सिलेक्ट कर लेना, इस पर आपको टिक कर देना इस एरो पे। यहाँ से अपने अकाउंट नंबर को सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपके अकाउंट में जितना बैलेंस रहेगा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे न्यू रिक्वेस्ट डिटेल्स आ जाएगी, जिसमें आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे गार्जियन का बेसिक डिटेल्स, जिसमें आपका अकाउंट नंबर, आपका पेन नंबर, आपका नाम, आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर और आपका यहाँ पे कम्युनिकेशन एड्रेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं गर्ल चाइल्ड बेसिक डिटेल्स, आपको इस एरो पे क्लिक करना है। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे गर्ल चाइल्ड का आपको नाम यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए आपको बता दे रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे गर्ल चाइल्ड का नाम यहाँ पे फिल कर देता हूँ। यहाँ पे गर्ल चाइल्ड का फर्स्ट नेम आपको फिल कर देना है। मिडिल नेम है तो आप यहाँ मिडिल नेम फिल कर सकते हैं। यहाँ पे लास्ट नेम है तो आपको लास्ट नेम यहाँ पे आपको फिल कर देना है गर्ल चाइल्ड की। तो यहाँ पे लास्ट नेम मैं फिल कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कैलेंडर आइकन से आप डेट ऑफ बर्थ को सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे कैलेंडर आइकन पे आपको टिक कर देना है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे दो हज़ार चौबीस को सेट करेंगे। तो यहाँ से आप ईयर को सेट कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पे ईयर को सेट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको डेट को सेट कर लेना है। तो यहाँ पे गर्ल चाइल्ड का डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सेट हो जाएगा। उसके बाद अगर पेन नंबर है तो डाल दीजिए, अदरवाइज इसको आप छोड़ दीजिए। यहाँ पे आईडी प्रूफ इसको आपको सेट कर लेना, इस पर सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ से आपको बर्थ सर्टिफिकेट है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो बर्थ सर्टिफिकेट का नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए कोई भी एक नंबर फिल कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे गर्ल चाइल्ड का एड्रेस डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करना है। इस एरो पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको गर्ल चाइल्ड का एड्रेस फिल कर देना है। तो यहाँ पे थ्री लाइन दिया गया है, इस थ्री लाइन में गर्ल चाइल्ड का एड्रेस को आपको फिल कर देना है। उसके बाद कंट्री ऑटोमेटिक सिलेक्ट है, आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट इस एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सा, सारा स्टेट आ जाएगा। तो आपको अपने स्टेट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं स्टेट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको सिटी का नाम फिल कर देना है। तो चलिए मैं सिटी का नाम फिल कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको पिन कोड डाल देना है अपने एरिया का। तो पिन कोड भी मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। यहाँ पे पिन कोड डालने के बाद में तो चलिए मैं यहाँ पे थ्री लाइन में एड्रेस को फिल कर देता हूँ। यहाँ पे पूरा एड्रेस आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद में आपको कंटिन्यू टू सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो उसके बाद आपके सामने कुछ यहाँ पे प्रीव्यू एंड कंफर्म का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वेस्ट कंफर्म के लिए, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आपका यहाँ पे अकाउंट नंबर, आपका पेन नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, आपका नाम देखने को मिल जाएगा।
आपका ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, आपका कम्युनिकेशन एड्रेस पूरा आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं गर्ल चाइल्ड की बेसिक डिटेल्स में आप उसका नाम देख सकते हैं, उसका D O date of birth, यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट नंबर और यहाँ पे उसका एड्रेस देखने को मिल जाएगा गर्ल चाइल्ड का। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट डिटेल्स में, यहाँ पर अकाउंट डिटेल्स में आपका अकाउंट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। इसी अकाउंट से दो सौ पचास रुपया कट होगा। आप जब नया अकाउंट ओपन कराएंगे Sukanya Samriddhi Yojana में तो आप पहली बार दो सौ पचास रुपया आपके अकाउंट से कट होगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पर इस पर टिक कर देना है। जैसे आप इस पर टिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको रिमार्क में आप कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं रिमार्क में। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग का ट्रांजैक्शन पासवर्ड आपको यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके अकाउंट से दो सौ पचास रुपया कट हो जाएगा। उसके बाद एक फार्म जनरेट होगा, उस फार्म को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके कहीं साइबर कैफे आपको प्रिंट करा लेना है। प्रिंट कराने के बाद में आपको गर्ल चाइल्ड का फ़ोटो और उसका डॉक्यूमेंट और आपका अपना फ़ोटो और आपका डॉक्यूमेंट पूरा ले जाके उसमें अटैच करके आपको अपने होम ब्रांच में सबमिट कर देना है। जैसे अपने होम ब्रांच में उस फार्म को सबमिट करेंगे तो आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। अकाउंट ओपन होने के बाद में अगर आप चाहें तो बी ओ बी एप्लीकेशन में अपने अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। Sukanya Samriddhi Yojana का जो अकाउंट नंबर है उसको आप ऐड कर सकते हैं, या तो आप बैंक ऑफ बड़ौदा के इंटरनेट बैंकिंग में Sukanya Samriddhi Yojana का जो अकाउंट है उसको भी आप ऐड कर सकते हैं। अकाउंट ऐड करके आप ऑनलाइन भी उसमें पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप Sukanya Samriddhi Yojana में एक न्यू अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों को वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कीजिए, उसका शेयर कर दीजिए। चैनल पर ही बार चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much so much.